और पहले तो आपको सात दिन जॉब मिलता नहीं, अगर सात दिन मिल भी जाए फिर भी थ्री थाउज़ेंड पाउंड नहीं बनते।
तो अगर आप मंथ
मंथली ये कैलकुलेट कर ले तो आफ्टर टैक्स आपके पास हार्डली सोलह सौ पाउंड बच दो किस्म के साइट्स होती है, एक होती है परमानेंट साइट, एक होती है टेम्पररी साइट।
यहाँ पे
कैसे दोस्तों? तो देखिए आज की वीडियो में मैं कुछ हाश रियलिटी आप लोग के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोग बहुत सारी वीडियोस देखते हैं जिसमें कहा जाता है कि यहाँ पे स्टूडेंट्स जो है वो सिक्योरिटी बैज लेके तीन हज़ार पर मंथ आराम से कमा सकते हैं। तो देखिए एक होता है छोड़ना, एक होता है लंबी छोड़ना और एक होता है बहुत ज़्यादा बड़ी लंबी छोड़ना। तो ये वो लोग होते हैं जो बहुत बड़ी लंबी छोड़ते हैं और व्यूज़ के चक्कर जो है वो लोगों से झूठ बोलते हैं। फिर जब स्टूडेंट्स यहाँ पे आ जाते हैं और उनको जॉब्स नहीं मिलती और जो तीन हज़ार पाउंड कमाने का वो ख्वाब होता है वो उनका पूरा नहीं होता, तो फिर वो जो है डिप्रेशन में चले जाते हैं और फिर वो आ, कहते हैं कि हमने तो बड़ी हाई एक्सपेक्टेशंस रखी थी, यहाँ पे तो कुछ नहीं रखा, जिसकी वजह से बहुत डिसहर्ट होते हैं। और कुछ लोग तो प्लान करते हैं कि किसी और कंट्री मूव हो जाए या जो है वापस अपनी कंट्री चला जाए। तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि किस तरह से ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है, इसके सिवा और कुछ नहीं है और आपको कैसे इस प्रोपेगेंडे से बचना चाहिए। पहले तो आप एक कंसेप्ट याद रखें कि यहाँ पे दो किस्म के साइट्स होती है, एक होती है परमानेंट साइट, एक होती है टेम्पररी साइट। परमानेंट साइट एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आपको परमानेंटली शिफ्ट्स मिलती है महीनों तक, और टेम्पररी साइट ऐसी होती है कि वो कुछ दिन के लिए आ जाती है, जैसे कोई इवेंट हो गया तीन चार दिन का, या जो है गोरी कंपनीज़ होती है उनके कोई एम्प्लॉय की अचानक बीमारी हो जाती है या जो है वो अचानक किसी और रीज़न की वजह से वो जॉब पे नहीं आ सकता, तो कवर करने के लिए वो पाकिस्तानी सब कॉन्ट्रैक्टर्स को बताते हैं और वो जो है आपको वो दे देते हैं कुछ दिन के लिए। तो पहली बात, स्पेशली London में परमानेंट साइट्स मिलना आजकल के दौर में वो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि जो परमानेंट साइट होती है ज़्यादातर वो वही लोग करते हैं जो पिछले दो साल से करते आ रहे हैं, या जिनके पास फुल टाइम वर्क अलाउड होता है, या जिसके पास I L R होता है, या जिसके पास यहाँ का ब्रिटिश का पासपोर्ट होता है। एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता बताता चलूँ कि यहाँ पे जो सिक्योरिटी कंपनीज़ होती है, मेनली जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ है वो गोरों की होती है, और वो जो नीचे पर अगर उनको लोग चाहिए होता है तो सब कंट्रैक्टर के पास चले जाते हैं। जो सब कंट्रैक्टर्स की कंपनीज़ है वो मोस्टली पाकिस्तानी कंपनीज़ होती है, जिनके पास फिर इंडियन और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स काम करते हैं। तो पहली बात तो ये है कि अगर आप suppose full time work allowed है और आप एन आई पे करते हैं तो यहाँ पे हर जगह पे रूल है फोर ऑन फोर ऑफ का, यानी आपको जब जॉब मिल जाती है तो आप चार दिन आते हैं, चार दिन फिर आपका ऑफ होता है, फिर आप चार दिन आते हैं, बारह घंटे की शिफ्ट होती है तो आप फोर्टी एट आवर्स, आठ दिन में आप फोर्टी एट आवर्स कर लेते हैं। तो अगर आप मंथली ये कैलकुलेट कर ले तो आफ्टर टैक्स आपके पास हार्डली सोलह सौ पाउंड बच जाते हैं। इसके अलावा भी जो कैश में काम करते हैं, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करता, उसमें स्टूडेंट्स को आठ पाउंड से ज़्यादा नहीं मिलता। तो अगर आप बारह घंटे शिफ्ट करते तो 96 पाउंड बन जाते हैं। और पहले तो आपको सात दिन जॉब मिलता नहीं, अगर सात दिन मिल भी जाए फिर भी थ्री थाउज़ेंड पाउंड नहीं बनते। इसके साथ साथ एक बात और याद रखें कि जो साइट्स होती है वो अक्सर घरों से या मेन एरिया से बहुत दूर होती है, और उसको जाने के लिए आपको ट्रैवल करना पड़ता है, जिसकी वजह से आपको ट्रैवल कॉस्ट देनी पड़ती है। तो वो ट्रैवल कॉस्ट आपकी रेंज कर सकती है फाइव पाउंड से लेके टेन फिफ्टीन पाउंड तक। तो वो डेली आप उससे ख़र्चा माइनस करें और इसके साथ साथ आप ऑब्वियसली दो टाइम का या एक टाइम का खाना भी खाएंगे, वो भी माइनस कर ले तो अगर आपको एट पाउंड भी मिलते हैं, नाइन्टी सिक्स पाउंड से ये माइनस कर ले तो हार्डली एटी एटी फाइव पाउंड आपके पास बच जाते हैं। दूसरी बात ये होती है कि आप ख़ुद भी नहीं चाहते कि आप सातों दिन काम करें, क्योंकि एक बार आप काम करने लगे तो आपको बाद में पता चल जाएगा कि बंदा बहुत एग्जॉस्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आप ख़ुद एक छुट्टी मांगने लगते हैं। अगर आप ख़ुद ना मांगे तो ज़्यादातर केसेस में जो आपका एम्प्लॉयर है वही आपको एक दिन की छुट्टी देता है। तो आप मतलब सिक्स डेज़ से ज़्यादा काम नहीं कर सकते। वो सिक्स डेज़ इस तरह ट्वेंटी सिक्स डेज़ अगर आप मंथ के भी कैलकुलेट कर लें तो आप हार्डली इक्कीस सौ से बाईस सौ पाउंड से ज़्यादा नहीं कमा सकते। जो तीन हज़ार पाउंड कमाते हैं, हाँ सौ में से एक बंदा होगा, वो ऐसा ही केस है जो फिर आपसे फेक मोटिवेशनल स्पीकर कहते हैं कि मैंने ख़ुद देखा है कि बंदे इतना कमा रहे, इतना कमा रहे। तो भाई वो तो मैं भी कहता हूँ कि मैंने ख़ुद पंद्रह सोलह सोलह साल के लड़कों को देखा है जो कि पाकिस्तान इंडिया में घर बैठ के ऑनलाइन जो है वो लाखों कमा रहे हैं। या जो अभी एक इंडियन कोई बच्चा था चौदह पंद्रह साल का, उसको गूगल ने पता नहीं कितना कितने करोड़ में जो है उसको सैलरी ऑफ़र की और कितने करोड़ में उसको ख़रीद लिया। तो फिर मैं ये तो नहीं कह सकता ना कि इंडिया में हर एक पंद्रह साल के बच्चे की तनख्वाह करोड़ों में है और वो गूगल या एप्पल या अमेज़ोन में काम करता है। तो भाई एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर. मैं ये नहीं कहता कि कोई नहीं कमाता होगा, हो सकता है, लेकिन इसमें एक बार और भी याद रखें कि जो कंपनीज, जो सब कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जिनके पास परमानेंट साइट होती है, पाकिस्तानी कंपनीज़ की मैंने बात की, तो उनके अपने एक तो यहाँ पे अपने लोग होते हैं, फिर बहुत सारे रिलेटिव्स अपने यहाँ बुला लेते हैं स्टूडेंट वीज़ा पे, फिर उनको परमानेंट साइट दी जाती है। तो अगर आपके फैमिली मेम्बर, आपके अंकल या अपना ही कोई बंदा है जिसकी अपनी कंपनी है, तो वो तो आपको परमानेंट साइट दे सकता है। लेकिन उसके अलावा अगर आप किसी को नहीं जानते और बड़े से बड़ा रेफरेंस भी आपका अगर ना हो तो आपको परमानेंट साइट नहीं मिल सकता। तो आप इधर उधर कवर करने के लिए भागते फिरेंगे। और like I said before, it is very difficult to get a permanent site these days. जब कोविड आया था और उसके बाद बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी जॉब निकली थी, लोगों ने धड़ाधड़ पैसे कमाए थे। उस वक्त रेट भी अच्छा था, लोगों ने खूब पैसे कमाए। उस वक्त इतना कॉन्सेप्ट भी नहीं था सिक्योरिटी का, और उसके बाद ये कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ। इसके साथ साथ अगर आप देख लें तो बहुत सारे बिजनेसेस जो है वो शट डाउन भी हो गई है, जिसकी वजह से उनको कम सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है। जैसे सपोज़ यहाँ पे बैंक्स है, आई थिंक लॉयड बैंक है, जिसका मैंने सुना है कि उसके 150 से ज़्यादा ब्रांचेस जो है वो शट डाउन हो गए हैं। तो सपोज़ अगर उनको 150 सिक्योरिटी चाहिए होती थी तो अभी वो 150 माइनस हो गई। और इसी तरह के और भी कई बिजनेसेस हैं जो कि जिन्होंने ब्रांचेस बंद की है या शट डाउन की है या कम कर दी है और उन्होंने ले ऑफ किया है, जिनकी वजह से अब सिक्योरिटी की जॉब्स ऐसी नहीं रही जैसे पहले होती थी। फिर भी आ, मैं ये नहीं कहता कि सिक्योरिटी की जॉब्स बिल्कुल है ही नहीं, मैं अब भी रिकमेंड करता हूँ। हालांकि मेरी वीडियो शायद आज आ जाए या कल आ जाए या आ चुकी होगी, जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया है कि एस आई लाइसेंस कितना इंपॉर्टेंट है और ये क्यों आपको एक अच्छी खासी जॉब दिला सकती है। जॉब आपको मिल सकती है, लेकिन हाई एक्सपेक्टेशंस रखना कि आप थ्री थाउज़ेंड पाउंड्स या इससे ज़्यादा कमाएंगे, वो बहुत ही रेयर है, ऑलमोस्ट नील के बराबर है। तो आप प्लीज़ जिनकी बातें सुनते हैं वो उनकी ज़रा आप रेपुटेशन चेक कर लें, आप उनके लहजे से या बातों से देखें कि वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव या ओवर एक्टिंग तो नहीं कर रहा, क्योंकि जितने मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड वो अपने पॉजिटिव अल्फाज की वजह से ही अपनी फॉलोइंग बनाते हैं। और हम जैसे लोग बदकिस्मती से पॉजिटिव चीज़ें सुनने के आदी होते हैं, तो जो जो बंदा अगर झूठ भी बोले या झूठी तारीफ़ भी करे तो हमें अच्छा लगता है, मज़ा आता है और उनको हम सपोर्ट करते हैं। जबकि एक बंदा अगर सच बोल रहा है और वो बात तल्ख है तो हम उसको पसंद नहीं करते, जैसे हमने सुना है कि सच हमेशा कड़वा होता है। तो प्लीज़ ये बात माइंड में रखें कि स्टार्ट में भी आपको काफ़ी स्ट्रगल होगी, कुछ लोगों को तो मंथ या इससे भी ज़्यादा ऐसा ही लाइसेंस आ जाता है, उनको जॉब तक नहीं मिलती। फिर जो है आप क्या करते हैं कि इधर उधर से ग्रुप्स में ऐड करके आप जो है वो रिटेल साइट जिसमें आठ से नौ घंटे तक खड़ा होना पड़ता है, इस तरह की साइट एक दो तीन मिलना शुरू हो जाती है और धीरे धीरे जो है वो आप अपने कनेक्शंस बना लेते हैं और फिर कहीं जाके बहुत ही कम लोगों को परमानेंट कोई साइट मिल जाती है। तो आई होप ये वीडियो आपके आंखें खोलने के लिए काफ़ी होगी। आ, मैंने आपको झूठ नहीं बोला, आपकी फ़ेक पॉजिटिव मोटिवेशन नहीं की। फिर भी अगर आपको पसंद आए और अगर आप सच सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। I see the next video. Take very good care of yourself. Please take care of this channel as well. कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।